Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10th का बायोलॉजी का दूसरा चैप्टर jaiv prakram swashan का अतिलघु उत्तरीय प्रश्न। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए पहला नंबर प्रश्न है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज के ऑक्सीकरण को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा अवायवीय श्वसन। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज के ऑक्सीकरण को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर लिखना है वायवीय श्वसन। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न है, जैव कोशिकाओं में रासायनिक ऊर्जा का सार्वजनिक वाहक क्या कहलाते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा एटीपी। चलिए अगला प्रश्न है चार नंबर, कोशिकीय ईंधन किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर लिखना है ग्लूकोज को। चलिए पाँच नंबर प्रश्न है, संपूर्ण श्वसन क्रिया के दो प्रमुख चरणों के नाम क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा प्रश्वास और उच्छ्वास। चलिए छः नंबर प्रश्न है, श्वसन जीवों के लिए क्यों आवश्यक है? तो इसका उत्तर लिखना है, शरीर के सभी भागों तक ऑक्सीजन की पूर्ति हो सके, ग्लूकोज का ऑक्सीकरण हो सके, जैव प्रक्रम चलने के लिए श्वसन आवश्यक है। चलिए सात नंबर प्रश्न है, श्वसन की प्रक्रिया में उप उत्पाद के रूप में क्या मुक्त होता है? तो इसका उत्तर लिखना है CO2, जल तथा ऊर्जा। चलिए अगला प्रश्न है आठ नंबर, श्वसन के दो चरणों को किस आधार पर बांटा गया है? इसका उत्तर लिखना है ऑक्सीजन की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर। चलिए नौ नंबर प्रश्न है, अवायवीय श्वसन किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर लिखना है, श्वसन की वैसी विधि जिसमें ग्लूकोज के ऑक्सीकरण के लिए ऑक्सीजन की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है उसे अवायवीय श्वसन कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है दस नंबर, वायवीय श्वसन की क्रिया किस स्थिति में आरंभ होती है? तो इसका उत्तर लिखना है ऑक्सीजन की उपस्थिति में। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न है, पाइरुवेट का पूर्ण ऑक्सीकरण किस चरण में होता है? तो इसका उत्तर लिखना है माइटोकॉन्ड्रिया में तीसरा चरण में। चलिए बारह नंबर प्रश्न है, पौधे में श्वसन गैसों का आदान प्रदान किन अंगों से होता है? तो इसका उत्तर लिखना है स्टोमाटा से। चलिए तेरह नंबर प्रश्न है, पौधे में गैसों का विनिमय किस क्रिया से होता है? तो इसका उत्तर लिखना है विसरण क्रिया से। चलिए चौदह नंबर प्रश्न है, अमीबा तथा पैरामीशियम में श्वसन शरीर की कौन सी संरचना के माध्यम से होता है? तो इसका उत्तर लिखना है कोशिका झिल्ली द्वारा।
चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न है, मछली के श्वसन अंग का नाम लिखें। तो इसका उत्तर लिखना है गिल्स। चलिए सोलह नंबर प्रश्न है, स्थलीय कीट तथा मनुष्य के श्वासनांगों के नाम लिखें। इसका उत्तर लिखना है स्थलीय कीट का श्वसन अंग ट्रैकिया और मनुष्य का श्वसन अंग फेफड़ा। चलिए अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर, स्थलीय कीटों में पाए जाने वाले श्वसन का प्रकार क्या कहलाता है? तो इसका उत्तर लिखना है वायवीय श्वसन। चलिए अठारह नंबर प्रश्न है, वर्टिब्रेटा के दो ऐसे वर्गों के नाम लिखे जिनमें श्वसन केवल फेफड़ा से होता है। तो इसका उत्तर लिखना है मनुष्य तथा पक्षी। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, मनुष्य में श्वसन क्रिया में प्रयुक्त संपूर्ण अंगों के नाम लिखें। तो इसका उत्तर लिखना है नासिका छिद्र, नासा गुहा, कंठद्वार, श्वासनली, श्वसनी, श्वासनिकाएं तथा फेफड़ा। चलिए बीस नंबर प्रश्न है, फेफड़ा द्वारा श्वसन किन दो क्रियाओं से पूरा होता है? तो इसका उत्तर लिखना है प्रश्वास और उच्छ्वास। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न है, पचे हुए भोज्य पदार्थ से ऊर्जा का उत्पादन किस क्रिया से होता है? तो इसका उत्तर लिखना है ऑक्सीकरण से। चलिए बाईस नंबर प्रश्न है, ईस्ट में पायरुवेट से एथेनॉल किस क्रिया से होता है? तो इसका उत्तर लिखना है किण्वन विधि द्वारा। चलिए तेईस नंबर प्रश्न है, ज़्यादा चलने के बाद हमारी मांसपेशियों में क्रैम्प किस यौगिक के निर्माण से होता है? तो इसका उत्तर लिखना है लैक्टिक अम्ल द्वारा। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न है, ग्रसनी कंठ द्वार के नीचे कहाँ खुलती है? तो इसका उत्तर लिखना है स्वर यंत्र या लैरिक्स में। चलिए पच्चीस नंबर प्रश्न है, श्वसन के प्रथम चरण में बने पायरुवेट का पूर्ण ऑक्सीकरण कहाँ होता है? तो इसका उत्तर लिखना है माइटोकॉन्ड्रिया में। चलिए यहाँ पर देखिए छब्बीस नंबर प्रश्न है, प्रत्येक श्वसनी फेफड़े में प्रवेश कर विभाजित होने के बाद क्या बनाती है? तो इसका उत्तर लिखना है श्वासनिकाएं। चलिए सत्ताईस नंबर प्रश्न है, मनुष्य के शरीर में फेफड़ा कहाँ अवस्थित रहता है? तो इसका उत्तर लिखना है वक्ष गुहा। चलिए अट्ठाईस नंबर प्रश्न देखिए, वक्ष गुहा के पक्ष भाग में अवस्थित एक गुंबद के आकार की संरचना को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर लिखना है डायफ्राम। चलिए देखिए उनतीस नंबर प्रश्न है, हीमोग्लोबिन कहाँ अवस्थित रहता है? तो इसका उत्तर लिखना है रक्त के आरबीसी में। देखिए तीस नंबर प्रश्न है, रक्त से फेफड़ा में आया सीओ टू का बची हवा के साथ निकलने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर लिखना है उच्छ्वास।
चलिए इकतीस नंबर प्रश्न है, श्वासोच्छ्वास का नियंत्रण कहाँ से होता है? तो इसका उत्तर लिखना है फेफड़ा से। चलिए बत्तीस नंबर प्रश्न देखिए, श्वसन केंद्र मस्तिष्क के किस भाग में अवस्थित होता है? तो इसका उत्तर लिखना है पक्ष भाग में। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और class 10th का फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का अति लघु, लघु और दीर्घ का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।